बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Neelo's Kitchen. अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे प्लीज सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। वीडियो को वॉच करने के बाद लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आज हमने Al Baik chicken बनाई है, आइए देखते हैं इसके लिए हमें किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है।
ये मैरिनेशन का स्टेप 1 है। इसके लिए हमें जिन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है उसमें ये मेरे पास एक kg जितनी chicken है स्किन के साथ, और मैंने इनको इस तरह से हल्का सा कट लगा दिया है इस तरह से। तो आप इनको कट लगा दें, लेकिन ख्याल रहे कि स्किन जो है ना वो हटनी नहीं चाहिए। इसको हम मैरिनेट करेंगे 1 level teaspoon red chilli powder, 1 teaspoon garlic powder, 1 teaspoon ginger powder, salt to taste, 2 tablespoon lemon juice. तो सबसे पहले हम इसको मैरिनेट कर लेते हैं। अब हम chicken को जो है पहले लेमन जूस ऐड कर देते हैं, ginger powder, garlic powder, red chilli powder. ये सबसे पहला स्टेप है। इसमें बहुत कम इंग्रेडिएंट्स हैं, सॉल्ट टू टेस्ट, क्योंकि हम इसको इस स्टेप में सिर्फ हल्का सा मैरिनेट करके स्टीम करेंगे और इससे ये होगा कि chicken जो है वो अच्छे से गलेगी भी, सॉफ्ट होगी अंदर तक। तो इसको बस लगा के अभी हम पहले तो इसको 1 घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ देते हैं और उसके बाद फिर हम इसको स्टीम करेंगे। अब मैं स्टीमिंग का प्रोसेस स्टार्ट कर रही हूँ। ये मेरे पास स्टीमर है किंग प्रो का, इसमें मैंने मिनिमम तक वाटर ऐड कर दिया है। अब इसमें मैं ये स्टीमिंग ट्रे रख रही हूँ और फिर हम इसमें अपनी मैरिनेट की हुई chicken एक लेयर में सेट कर देंगे। अगर पूरी chicken एक उसमें नहीं आए तो फिर हम इसको दोबारा कर लेंगे, लेकिन एक ही लेयर में रखेंगे ताकि सही से स्टीम हो जाए। अब इसको मैं क्लोज करती हूँ। इसको मैंने क्लोज के पोजीशन पे कर दिया। अब यहाँ के ऑप्शंस में मेरे पास ये स्टीम है, स्टीम करते हैं, लेकिन ये स्टीम जो दिखा रहा है सिर्फ 3 मिनट्स, हम इसको एटलीस्ट 10 मिनट्स के लिए स्टीम करेंगे। ये अभी ऑन हो जाएगा।
अब 10 मिनट्स ये स्टीम हो जाएगी, उसके बाद फिर मैं आपको इसका रिजल्ट दिखाती हूँ। ये मैंने 10 मिनट्स के लिए लगाया था, लेकिन आफ्टर 5 मिनट्स बाद मैंने कहा चेक करूँ तो ये अच्छे से स्टीम हो गई है। बस इसको 5 मिनट्स ही मैं इसमें स्टीम करूँगी और अब इसको मैं निकाल लेती हूँ और इसको हम रूम टेम्परेचर पर ठंडा करेंगे। अगर आपके पास ये स्टीमर ना हो तो आप अपने घर की जो कढ़ाई होती है उसमें नीचे पानी भर के और स्टैंड रख के उस पर chicken रख के उसको स्टीम दे सकते हैं। लेकिन कढ़ाई में प्रोसेस आपका थोड़ा लंबा हो जाएगा, जैसे आपको 20 to 25 minutes steam देनी होगी। ये तो प्रेशर कुक है इसलिए इसमें 5 मिनट्स में स्टीम हो गई। अब हम इसको सिंगल लेयर में बिछा के इसको रूम टेम्परेचर पे ले आएंगे, ठंडा कर लेंगे। जब तक हमारी स्टीम की हुई chicken ठंडी हो रही है, मैं आपको बैटर के और कोटिंग के इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ। बैटर के लिए जो चीज़ें चाहिए उसमें plain flour 1 cup, corn flour 1 tablespoon, एक अंडा, red chilli powder half teaspoon और to taste, paprika powder 1 teaspoon, black pepper powder 1/4 teaspoon, chicken powder 1 level teaspoon, salt to taste, baking powder half teaspoon। और हमें मिल्क चाहिए इसका बैटर बनाने के लिए, ताकि ये बहुत थिक ना हो, कोटिंग कंसिस्टेंसी के लिए। तो जितना हमें चाहिए होगा हम यूज़ करेंगे। इसके अलावा आप कोटिंग के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए उसमें plain flour half cup, bread crumbs half cup, cornflakes half cup और किसी भी बेकरी के चिप्स ले लें या पैकेट के चिप्स ले लें सॉल्टी फ्लेवर के हाफ कप। इसके अलावा हमें चाहिए सिराचा का चिली सॉस और एक सिरिंज जिससे हम इंजेक्ट करेंगे chicken के अंदर चिली सॉस को। तो बाकी का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। ये कोटिंग के इंग्रेडिएंट्स में से मैंने कॉर्नफ्लेक्स और चिप्स को जो है वो ग्राइंड कर लिया है। इसको ग्राइंड कर लेंगे हम। फिर अब हम इसमें प्लेन फ्लावर और ब्रेड क्रम्स भी मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर देते हैं। ये हमारी कोटिंग जो है वो रेडी हो गई है। अब हम इस प्लेन फ्लावर में कॉर्नफ्लावर, Red chilli powder, paprika powder, chicken powder, black pepper powder, baking soda, baking powder sorry, और सॉल्ट। सॉल्ट अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड करेंगे। साथ अब हम इसमें इसको पहले सारों को मिक्स कर लेते हैं। अंडा डालेंगे और अब हम इसमें मिल्क ऐड करेंगे और इसको ऐसी कंसिस्टेंसी बनाएंगे कि जिसमें ये chicken हम अच्छे से डिप कर सकें। और ये फ्रिज का ठंडा दूध होना चाहिए, गर्म किया हुआ नहीं हो, रूम टेम्परेचर पे नहीं हो, कोल्ड मिल्क हो। हमने इसमें इतना मिल्क ऐड किया कि ये देखें इस कंसिस्टेंसी का ये हो गया है कि ये ना बहुत ज़्यादा थिक है और ना बहुत थिन है, ये अच्छे से कोट हो जाएगा chicken पे। अब चिली सॉस को हमने इस सिरिंज में भर लिया है और जो हमारी स्टीम हुई हुई chicken थी ये अब ठंडी हो गई है। अब हम इसके अंदर सॉस इंजेक्ट करेंगे। ये हल्के हल्के से डालेंगे, ये आपको फील होगा कि ये फूल गई है, इसके अंदर ये सॉस आ गई है। एक दो जगह से कर देंगे ताकि ये अच्छे से इसके अंदर चली जाए। ये आपको पता चलेगा ये फूल जाएगी। ये इस तरह से इसको कर लिया हमने। एक पीस और करके दिखाती हूँ। ये इस तरह से अंदर इंजेक्ट करेंगे और फिर इस सॉस हम इसके अंदर इंजेक्ट करेंगे। इससे ये अंदर तक इसके मैरिनेशन चली जाएगी और ये टेस्ट जो है वो अंदर तक आएगा। ये दो तीन जगह आप डाल देंगे। इसी तरह हम सबको इंजेक्ट कर लेंगे। ये सारी chicken जो है वो इंजेक्ट हो गई हैं। अब हम इसका एक एक पीस लेके ये जो हमारा बैटर हमने बनाया है उसमें डिप करेंगे। एक्स्ट्रा को जो है वो ड्रेन कर देते हैं और फिर ये हमारा जो ड्राई है इसमें इसको अच्छे से कोट करेंगे। आप चाहें तो ज़िप लॉक बैग में इसको डालकर और फिर जो है वो अच्छे से ऐसे हिलाएं तो भी अच्छे से ये कोटिंग हो जाती है और वो फ्लेक्स भी बन जाते हैं जो fried chicken में होते हैं। वो ऐसे भी अब हम ऐसे कर रहे हैं तो हो ही जाएंगे। और फिर इसको डस्ट कर लेते हैं। इसको हम डबल कोटिंग करेंगे, एक दफ़ा और कोट करेंगे इसको, सिर्फ इस ड्राई में, इसमें नहीं। बस एक पीस इसमें लिया और एक्स्ट्रा को हमने रिमूव किया, फिर इसमें हमने इसको अच्छे से कोट किया।
इसको अभी 5 मिनट हम उस प्लेट में रख के दोबारा इसी ड्राई से कोट करेंगे और फिर इसको हम डीप फ्राई करेंगे। ये ड्राई बैटर से हमने सेकंड टाइम कोट कर लिया है। अब हमारा फ्रायर 170 डिग्री सेंटीग्रेड पे जो है वो गर्म हो गया है। अब हम इसमें सिंगल लेयर में chicken रख के फ्राई करेंगे। बस इससे ज़्यादा नहीं डाल रही मैं, और इसको हम फ्राई कर लेंगे गोल्डन होने तक।
अब मैं आपको इसकी फ्रीजिंग टिप बता रही हूँ, क्योंकि ये ऑलरेडी स्टीम्ड है तो हाफ कुक हो चुकी है, तो हम इसको फ्रीज़ कर सकते हैं। इस तरह से आपने ड्राई से डबल कोटिंग करने के बाद सिंगल लेयर में रख दिया किसी भी डिश में और इसको फ्रीज़ कर दिया। जब ये फ्रीज़ हो जाए फिर आप इसको ज़िप लॉक बैग में डालकर आराम से रख सकते हैं। जब आपको ज़रूरत हो तो आप इसको फ्रोज़न ही फ्राई करेंगे 170 डिग्री सेंटीग्रेड पे। इसको थॉ नहीं करेंगे, डिफ्रॉस्ट नहीं करेंगे, फ्रोज़न फ्राई करेंगे तो अच्छा रिजल्ट आएगा, वैसे ही फ्रेश और क्रिस्पी सा। तो आप इसको बना के आराम से बहुत अरसे के लिए, तकरीबन आप महीना डेढ़ महीना आराम से इसको फ्रीज़ कर सकते हैं। ये देखिए हमारी क्रिस्पी सी fried chicken रेडी हो गई है, ये फ्राई हो गई है। ये आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी सी कोटिंग आ गई है इसके ऊपर और बिल्कुल ऐसे ही फ्लेकी और क्रिस्पी सी। अब हम इसको निकाल लेते हैं।
अब हम इसको निकाल लेते हैं।
मज़ेदार सी क्रिस्पी Al Baik chicken ready है। आप ये देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी बनी है और कैसे फ्लेक्स आए हैं। इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे अपना फीडबैक दें। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।